तो यह अगर मैं आपको बोलूँ कि रोल एल्फेड एक लौटी ऐसी बाई के जिस पर जितना पैसा लगाना चाहो जितना बजट लगाना चाहो उतना कम है क्यों कि या फिर मैं आपको बोलूँ कि बाई काउंटिंग कस्तम जाजी कस्तमेशन इंडिया में भी होती है यकीन नहीं होड़ा ना आपको देख लो करने के लिए आप लोग अपनी बाईक सेल करना जाते हैं बेना किसी आर्सी टांसर की दिक्कत या फिर पेपरवक की पशानी से तो आप अपनी बाईक सेल कर सकते हैं अनलाइन बाईक सेल करने के लिए आपको करना क्या है निचे डिस्क्रिप्शन मैंने एक लिंक दे रखा है जब आप लिंक पे क्लिक करोगे तो आप पहुच्छोगे बाईक सब्सक्राइब करोगे तो एक च्छोटा सा चैट बॉक्स खुल जाएगा वहाँ पे आप से 15-20 कोशन पूछे जाएंगे उनके आपको और आपको वेल्यू अच्छे लगे तो आप उनको कंफॉर्म कर देजिए और उसके बाद उनका एक एक एक्सिक्यूटिव आपकी पूरी बाईक की इंस्पेक्शन करेगा अगर आपके जो आंसर्स है वो बाईक से बिल्कुल मैच कर लगे होगी और इसके बारे में मैंडिफाइंग करूंगा तो इतना मज़ा ना आप बढ़े जिसने महनत करिया अगर वो बताएगा तो यहां पर सूरी साब आचके सर क्या ले मतलब कुईन इतने दिनों बाद हमारे चैनल पर आ रही है इतना वेट क्यों करा आपने पहले बास यह बता दो पब्लिक को उसके बाद बाद गुम रहे थे अच्छा आपका वेटी कर रहे थे हैं अरे इसका नाम तो हम सब को पता है बहुत जादा ही मतलब चल रहा था इंतजार की कुईन कब आएगी योद्दा कब आएगी तो कुईन हमारे सामने कड़ी है तो सर फि सबसे पहले तो विशेश कुईन हमने नाम ही इसलिए रखा है क्योंकि में अजेंडा हमारा यह था कि काफी एक रॉयल लुक में बाइक आनी चाहिए अच्छा और जो बहुत सुपीरियर हो तो सबसे सुपीरियर तो हमें लगा कि इसका नाम हमें कुईन रखना चाहिए और चीक है नॉर्मल हमारे बाइक में क्या होता है कि 17-18 इंच का टायर आता है चीक है अब आप आइडिया लगाईए इस सिक्स इंच टॉलर कितना बड़ा लग रहा है और बाइक को भी वैसा ही लुक दे रहा है बाइक को भी वैसा लोग दे रहा है 130 mm इसका वेट है चीक है औ गोल्ड क्रोम का काम में को काफिया दिख रहा है तो यह मतलब हटता नहीं है जो आप कोटिंग कराते हो अगर नहीं हटेगा नहीं जब तक आप इसकी करोगे अगर आपने इसको छोड़ दिया वैसे भी इतनों खुबशूरत बाइक कोई ऐसे छोड़ सकता नहीं चोड़ स अगर तो कस्तमाइस ती लगी है यह यह प्रॉपर इसके कवर्स बनाए गए है जैसे कवर है काफी डीटेल डाल रखी हमने कवर्स तो यह कंप्लीटी बिलेटल अल्मूनियम से मशीन है अच्छा यह चोटी-चोटी डीटेल हमने बहुत सारी एड़ आप कियो ओके इसके फ पीस हजार पीस लाग पीस एक साथ बनते हैं अगर आप एक ऐसी कस्तमाइज बनवाते हो तो भाई आपके लिए स्पेसिफिकली बाइक बन रही है तो अगर आम इसके फ्रंट डॉम की बात करें यहां पर आपने लाइट लगाया यह भी बहुत मैच करता हो लगाया और में इसको जो लग रहा है अपने आप से कि आपने जो शॉकर पर यहां पर दिया है थोड़ा सा डिजाइन वही आपने डूम पर थोड़ा सा कुछ बना एक्षली आपने डूम इंपोर्टेड है हमने ताइवान से शिप किया बागी इसमें जो हैड़ाइट लगी रही है ताश पर भी हमने गोल्ड क्रोम कर रख एक और यह कस्तम हैंडल का समय डेफिन देफिन लेक्षली कहाई कि अगर कंफर्टेबली हमें बैठना इस बैको चला रहा है तो हमें थोड़ा सा बड़ा हैंडल देना पड़ा एंड़ा एंड़ेस वेरी कंफरेबल जितना देखने से कोई भी बंदा इसको पर बैठें बहुत कंफरेबली चला से ओके तो यह आपने हांडल कस्तमाइज अपने हाथों से मतलब यह बना है ओके तो अगर हम रोले फील नॉमल पर लगाना चाहिए तो नहीं लग पाएगा राइट उस पे अच्छा नहीं लगेगा उसकी बहुत स्लिम टैंक है इस पर हमने पेंट्स की मेंक फॉलो की है तीन पेंट्स उसकी है गोल्ड रेड एंड ब्लैक तो पिंस ट्रिपिंग कर रखी हमने गोल्ड से सेंटर में अगर आप देखोगे तो एक क्वीन को जस्टिफाई करते हुए एक चोटा सा लोगो लगा रखा है क्र इन चीज आती है कि पीछे का टायर बहुत जादा हो रहा था कि वहीं का टायर कैसे बनाया जाएगा कैसे होगा डिजाइन इतना ब्लैक था तो अगर हम टायर की बात करें तो थोड़ा साप बताना चाओ आप टायर जो इसका विशेश है सबसे पहले तो टायर से पहले कोई भी अगर निकल रहा होता है और एक बार इस बाइक को पलट के ना देखें एंपॉसिबल ओके तो यार लग भी रहा है कि आपने काम किया है मैंनत करी है विशेश और डीटेल्स में बात करते हैं जैसे आप एंजन देख रहे हो तो इसमें चोटे-चोटे है वह हमने गोल्डन फिनिश में रख रखा है ताकि इंजन की लुक को और एंहेंस कर पाए है ब्लेक एंड गोल्ड और एक्जॉस्ट आप देखी पा रहे हो कितना खुब्सूरत लग रहा है सबसे अलग एक्जॉस्ट हो गया वील हो गया हंडल इस बाइक वेना सबको जैसा यूनीक है ना कि आप एक स्पेसिफिक चीज को नहीं हो सकते हैं सिर्फ और से अच्छा लग रहा है तो अगर हम इसकी बात करें तो इसका क्या यह स्टेनले स्टील में बनाया आप देखो कितने पीसिस हमने कनेक्ट कर रखे हैं हां और हमने इसे रोच होड़ रखा ठीक है क्योंकि स्टेनले स्टील का है बाकि जब यह रोड पर रन करेगी तो यह थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा तो बहुत खुबसूरत लगेगा और एक और चीज है यहां पर आपका पैर लगने का डर नी होता क्योंकि आप देख सकते हो फुट्रेक्स इसका जो थोड़ अवाज बहुत रोरिंग है जैसे क्वीन है इसकी जो लुक्स है वो इसको जिस्टिफाइ कर रही है वैसे ही इसका जो एक्शॉस्ट है बहुत अमेजिंग साउंड एक लास कोशन जो मेरा है वह साइड के पैनल्स की बात करें तो आपने यहां पर यहां पर यहां पने प्रण जोब तो तो फोड़ा बहुत हमें कवर करना था बट हमने सोचा बहुत थी तो दिश्ट यह अर्द बीना लगे जाड़ा वहां से शुरू हो और पीछे तक जा रही है जो काफी ज़्यादा बढ़िया लग लग रही है कि इसमें टाइम कितना लग गया और अगर आम बजट की बात करें कि इंडिया में अगर किसी को ऐसी बाइक कस्तमाइज करानी है रॉले फील नहीं अगर कोई रॉले फील इंटरसेप्टर दे या फिर 300 दे तो कितना बजट और कितना टाइम आप लेने वाले हो देखो विशे इसमें जो सबको हिला दिया तो इसके कारण ही बहुत डिले हो गई और अल्मोस्ट एक साल से जादा हो गया था बट अगर वैसे अगर अब हम स्टार्ट करते हैं कुछ इसा प्रोजेक्ट तो फॉर तो फाइव मंस के अंडर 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 अगर अगर बजट की बात करते ह विशेज अप्रोक्सिमेटली आपको मिनिममम अगर मैं आपको बजट बता हूं तो 6.5 लाग मिनिममम बजट बट इस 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 बोस्पीरियर बाइक और इसके बाद और और भी एक क्वीन जैसी और रोयल बाइक हम 650 पे भी बनाने ओले हैं ब्रैंड न्यू इंट्रसेप्ट होनी चाहिए और स्पैसिफिक मिनिममम 500 CC होनी चाहिए ओके आपने यह चीज सुन लिए होगी कि भाई 6.5 लाग रुपए अगर आप लगाना चाहते हो अपनी रोयल फील्ड और बनाना चाहती हो ऐसी क्योंकि यार हजार बाइक 2000 लाखो बाइक रोयल फील्ड गूमरी आपको यह चीज लगी होगी वीडियो अची लगी होगी अगर अच्छा लगाओ तो यह वीडियो को लाइक कदेना चाले को सब्सक्राइब कर दो बाकि अब इसको लेकि जलते हैं रोड पर आप देखो इसके बड़िया से राइडिंग शॉट क्योंकि जब रोड पर चलत चलते हैं पर आप